Barrage 40 meter long and 80 meter broad, whose sides are vertical floats partially loaded in water. If uh, one lakh twenty-five thousand Newton of cargo is added, how many meters will it sink? ठीक है, हमारे पास कोई भी एक बोर्ड है या एक हमारे पास लोडिंग बोर्ड है, ठीक है, उसकी इन्होंने डायमेंशंस हमें बताई हैं और ये बताया कि वो पार्शियली लोडेड, मतलब पार्शियली लोडेड है और वाटर के अंदर फ्लोट कर रहा है। अब अगर हम इसके अंदर कुछ वेट ऐड करते हैं तो वो कितने मीटर या कितने सेंटीमीटर पानी में और सिंक कर जाएगा, डूब जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसका डेटा बनाते हैं। ठीक है, तो लेंथ कितनी है, 40 मीटर, ब्रेथ कितनी है इसकी, 8 मीटर। ठीक है, कितना एडिशन वेट किया हमने, तो इसको हम W कह देते हैं, 12500 न्यूटन। ठीक है, अब हमें ये बताना है कि ये कितना सिंक कर गया होगा, तो हाउ मेनी, मतलब हाइट हमें बतानी है एक्चुअली। ठीक है, तो सॉल्यूशन ले लेते हैं। ठीक है, सबसे पहले हम क्या करते हैं, हमें ये मालूम करना है कि जो आपके पास अपथ्रस्ट फोर्स है वो किसके बराबर होती है। तो अपथ्रस्ट फोर्स वो बराबर हो जाएगी रो जी वी के। सही है, वी तो आपको मालूम करना है और अपथ्रस्ट फोर्स आपकी किसके बराबर हो जाएगी, वेट के बराबर हो जाएगी। ठीक है, तो weight is equal to rho G V, और वी किसके बराबर हो जाएगा, वेट रो जी। ठीक है, वैल्यू सब्स्टिट्यूट करते हैं तो वेट हमारे पास कितना है, 1,25,000। ठीक है, डेंसिटी हमारे पास कितनी है इसकी बेटा, वाटर की 1000 मल्टीप्लाई बाई 10। सिंपल कैलकुलेशन है, देखो तीन जीरो से तीन जीरो कट गए तो आगे क्या बचा, 125 डिवाइडेड बाई 10। इसको डिवाइड करोगे तो आंसर आएगा 12.5 मीटर क्यूब, ये वॉल्यूम आ गया। ठीक है, अच्छा अगर आप देखें तो वॉल्यूम का फॉर्मूला होता है एरिया इंटू हाइट। ठीक है, हाइट का फॉर्मूला क्या बना, वो वॉल्यूम डिवाइडेड बाई एरिया। वॉल्यूम कितना है आपके पास, अभी आपने निकाला 12.5। एरिया किसके बराबर निकलेगा, लेंथ इंटू ब्रेथ के, length into breadth 12.5 divided by 40 multiply by 88। ठीक है, तो ये आपके पास क्या आ जाएगा, 4 को 8 से करेंगे तो 8 4 द 32, 12.5 divided by 320, इसको सॉल्व करते हैं। आंसर आ रहा है 0.039, तो आप इसको 0.0 लिख लो, 4 मीटर। इसको सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लेते हैं, मल्टी मल्टीप्लाई बाई 100 कर लो।
आपके लिए एक क्वेश्चन है, अकीदे खत्म नबूवत का मफहूम तहरीर करें, ये तो आप लोग ही करेंगे। क्यों भाई?
ठीक है बेटा।